हेलो फ्रेंड्स, तो ये है Despicable मूवी का थर्ड पार्ट। अगर आप इसके पहले दो पार्ट्स भी देखना चाहते हैं तो वो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। उम्मीद करती हूँ आपको ये मूवी पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी के शुरू में हमें एक शो इविल ब्रैट के बारे में बताया जाता है, जो 80 के दशक का सबसे हिट शो था। शो का स्टार था ब्रैट नाम का लड़का, जो एक सुपर विलेन की एक्टिंग करता था। ब्रैट अपने टाइम का सबसे फेमस चाइल्ड एक्टर था और पूरी दुनिया में उसके लाखों फैंस थे। लेकिन उम्र बढ़ने के साथ उसका ये चार्म खत्म हो गया और हॉलीवुड ने उसका शो कैंसिल कर दिया। ब्रैट रियल लाइफ में भी खुद को वही कैरेक्टर समझने लगा जैसा कि वो शो में करता था, और इससे वो एक रियल विलेन बन गया। आगे सीन शिफ्ट होकर प्रेजेंट डे में आता है, जहां ब्रैट एक शिप से किसी डायमंड को चुराने वाला है। वो अपने अनोखे स्टाइल में शिप तक पहुंच जाता है और फिर एक ऐसी बबल गम यूज करता है जिसका साइज बढ़ता ही जा रहा है। Anti-Villain League यानी एवीएल को भी इसका पता चल जाता है और डायरेक्टर साइलस तुरंत अपने एजेंट्स को वहां भेजने को कहता है। यहाँ हम Gru और लूसी को देखते हैं जिनकी अब शादी हो चुकी है और वो अपने दो मिनियंस के साथ ब्रैट को रोकने जा रहे हैं। उधर ब्रैट सिक्योरिटी से बचते हुए तिजोरी तक पहुंच जाता है और उसके अंदर उसे वो डायमंड दिखाई देता है। Gru और लूसी भी शिप तक पहुंच जाते हैं, लेकिन बबल गम की वजह से शिप हवा में उड़ने लगता है। लूसी एक ब्लास्ट करके Gru और मिनियंस को हवा में उछालती है, जिससे Gru तो शिप तक पहुंच जाता है, लेकिन मिनियंस एक बीच पर जा गिरते हैं। शिप पर Gru और ब्रैट के बीच एक डांस फाइट होती है, पर Gru एंड में वो डायमंड उसे छीन लेता है। एवीएल की टीम Gru को शिप से बाहर निकालने आती है, जो उड़ते हुए सिटी के अंदर आ पहुंचा है। तभी ब्रैट अपने गिटार से उस पर हमला करता है और उसकी साउंड वेव से Gru एक बबल बैलून में फंस जाता है। ब्रैट उससे बदला लेने को कहकर वहां से चला जाता है और पूरी सिटी के सामने Gru का मजाक बन जाता है। आगे हम उसे और लूसी को एवीएल के सीक्रेट हेडक्वार्टर जाते हुए देखते हैं। वहाँ साइलस बताता है कि वो रिटायर होने वाला है और सबको नई डायरेक्टर वैलरी से मिलवाता है, जो बहुत ही खड़ूस और गुस्से वाली है। वैलरी गुस्से में Gru को बुलाती है और कहती है कि तुम्हारी वजह से ब्रैट हमारे हाथ से निकल गया और उसे जॉब से निकाल देती है। लूसी उसे समझाने की कोशिश करती है, लेकिन वैलरी उसे भी जॉब से निकाल कर दोनों को बाहर फेंक देती है। परेशान होकर Gru और लूसी वापस घर आते हैं, जहां उनकी बेटियों मार्गो, एडिथ और एग्नेस ने उनके लिए एक पार्टी अरेंज की है। एग्नेस उन्हें अपना बनाया सूप पिलाती है, जो असल में बहुत बेसुआद है, लेकिन पेरेंट्स होने के नाते वो उसे पी लेते हैं। आगे Gru उन्हें अपनी जॉब के बारे में बताता है और ये सुनकर लड़कियां परेशान हो जाती हैं। लूसी उन्हें समझाती है कि घबराने की कोई बात नहीं है और जल्दी ही वो कोई दूसरी जॉब ढूंढ लेंगे। तभी Gru को अपने मीनियन मेल का कॉल आता है और पता चलता है कि वो सब उसकी जॉब जाने से बहुत खुश हैं और चाहते हैं कि वो एक बार फिर से विलेन बन जाए। Gru मानता है कि उनका टाइम थोड़ा खराब है और खासकर तब जब डॉक्टर नफेरियो ने खुद को गलती से फ्रीज कर लिया है, लेकिन वो दोबारा विलन बनने से मना कर देता है। मिनियंस उसे उसके पुराने पल दिखाते हैं और कहते हैं कि हम सिर्फ उसे ही अपना बॉस मानते हैं जो दुनिया का सबसे बड़ा सुपर विलेन हो।
ये कहकर सारे मीनियंस वहाँ से चले जाते हैं और Gru बचे हुए दो मीनियन डेव और जेरी को वहाँ का इंचार्ज बना देता है। आगे का सीन पेरिस के एक म्यूजियम का है, जहाँ उसी डायमंड को रखा गया है जिसे ब्रैड चुराने वाला था। तभी एक एक्सपर्ट उस डायमंड को चेक करने आता है, लेकिन पता चलता है कि ये असल में ब्रैड ही है जो भेस बदलकर डायमंड को चुराने आया है। वो बड़ी आसानी से सिक्योरिटी को काबू कर लेता है और डायमंड चुरा कर अपने साथ ले जाता है। उधर Gru लूसी से कहता है कि शायद वो एक फेलियर है और अब उसकी लाइफ का कोई मकसद नहीं है, लेकिन लूसी उसे खुद पर यकीन रखने को कहती है। मीनियंस Gru का घर छोड़कर चले जाते हैं, जहां उनका सामना एक बूढ़े आदमी से होता है। वो आदमी उनसे Gru के बारे में पूछता है, लेकिन मीनियंस उसकी कोई मदद नहीं करते। अगले दिन Gru को भी डायमंड की चोरी का पता चल जाता है और वो देखता है कि एग्नेस अपने टॉयज को बेच रही है। एग्नेस बताती है कि वो तो बस Gru की मदद करना चाहती थी, क्योंकि अब उनके पास कोई जॉब नहीं है। तभी वहाँ वो बूढ़ा आदमी आता है जो रात को मीनियन से मिला था, लेकिन Gru उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता और उसे रॉकेट से उड़ा देता है। वो बेचारा आदमी फिर वापस आता है और बताता है कि मुझे आपके जुड़वा भाई Dru ने भेजा है और वो आपसे मिलना चाहता है। Gru को ये सुनकर बहुत हैरानी होती है और वो इसे एक मजाक समझकर उसे वहाँ से भगाने लगता है। तब वो आदमी Gru को एक फोटो दिखाता है जिसमें उसके पेरेंट्स तो जुड़वा बच्चों के साथ हैं और असलियत जाने के लिए Gru अपनी मॉम के पास जाता है। उसकी मॉम कहती है कि ये सब सच है और जब हमारा डिवोर्स हुआ तो तुम मेरे साथ रहने लगे और Dru तुम्हारे डैड के साथ चला गया। आगे Gru अपनी फैमिली के साथ Dru से मिलने निकल पड़ता है और जल्दी ही वो लोग उसके मेंशन में पहुंच जाते हैं। वहाँ उन्हें ढेर सारे पिग्स दिखाई देते हैं और वो आदमी बताता है कि Dru के पास इस सिटी का सबसे बड़ा पिग फार्म है। वो लोग उसका मेंशन और उसकी शान शौकत देखकर बहुत हैरान होते हैं और तभी Dru उनसे मिलने आता है। देखने में वो बिल्कुल Gru के जैसा है, लेकिन फिर भी उनमें एक बहुत बड़ा फर्क था और वो है Dru के बाल। Gru को ये देखकर थोड़ी हैरानी होती है, लेकिन Dru अपने बिछड़े हुए भाई से मिलकर बहुत खुश होता है। फिर वो उसकी फैमिली से मिलता है और दिखाता है कि उसके पास बहुत सारी गाड़ियां और यहाँ तक कि एक हेलीकॉप्टर भी है। Gru को ये सब थोड़ा अजीब लगता है और वो लूसी से वापस चलने को कहता है, लेकिन लूसी कहती है कि वो तुम्हारा भाई है और तुम्हें उसे एक चांस तो देना ही चाहिए। आगे Dru उसकी फैमिली को एक राइड पर भेजता है ताकि वो अपने भाई से कुछ जरूरी बात कर सके। यहीं एक सीन में हम ब्रैड को देखते हैं जो अभी भी अपने शो के कैंसिल होने से बहुत दुखी है और डायमंड की मदद से एक ऐसा रोबोट बनाना चाहता है जिससे वो हॉलीवुड को तबाह कर सके। इधर Dru सीक्रेट रास्ते से Gru को एक बेसमेंट में लेकर आता है और बताता है कि पिग फार्मिंग तो बस एक बहाना है ताकि वो अपने फैमिली बिजनेस को छुपा सके। फिर वो उसे अपने डैड की लैब दिखाता है और बताता है कि वो भी एक जमाने में बहुत बड़े सुपर विलेन थे। यहाँ पता चलता है कि उनके डैड को भी Gru पर बहुत गर्व था, लेकिन Dru को वो हमेशा नालायक समझते थे और इसीलिए Dru Gru की मदद से एक विलेन बनना चाहता है। Gru ये सब करने से मना कर देता है और कहता है कि वो ये सब छोड़ चुका है। तब Dru उसे डैड की बनाई एक सुपर कार दिखाता है और Gru खुद को उसे चलाने से नहीं रोक पाता।
दोनों भाई उसकी टेस्ट ड्राइव लेने जाते हैं, जहां Gru देखता है कि कार में हथियारों के साथ साथ और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे हवा में उड़ना, पानी में तैरना और यहाँ तक कि ये कार दीवारों पर भी चल सकती है। इधर लूसी लड़कियों के साथ एक चीज फेस्टिवल में आती है और मार्को से भी उसमें शामिल होने को कहती है। मार्को का पार्टनर एक निको नाम का लड़का बनता है, जिसे किसी भी लड़की ने पसंद नहीं किया था और वो मार्को को देखते ही उसे पसंद करने लगता है। तभी लूसी देखती है कि एडिथ और एग्नेस गायब हैं, जो पास ही बने एक यूनिकॉर्न क्लब में चली गई थी। वहां एग्नेस को एक यूनिकॉर्न हॉर्न दिखता है और क्लब ओनर बताता है कि ये उसे पास ही के जंगल में मिला था। एग्नेस ये सुनकर खुशी से चीखने लगती है और उसकी आवाज से लूसी को लगता है कि शायद कोई उसे तंग कर रहा है। वो क्लब में सभी की बहुत पिटाई करती है, लेकिन फिर एग्नेस की सच्चाई बताने पर वो सभी को सॉरी बोलकर निकल जाती है। इधर ड्रू एक शॉप से दो कैंडी चुराता है, जिससे सिटी की पुलिस उनके पीछे पड़ जाती है। वो लोग कार की मदद से वहां से बच निकलते हैं और ऐसा लगता है जैसे वो दोनों एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय कर रहे हैं। आगे हम उन सभी मिनियंस को देखते हैं जो भूख और थकान से काफी परेशान हैं। तभी उन्हें एक पिज्जा बॉय दिखाई देता है और उसके पीछे वो एक स्टूडियो में चले जाते हैं। वहाँ सिक्योरिटी से बचते हुए वो एक स्टेज पर आ जाते हैं जहाँ एक सिंगिंग शो चल रहा है। मेल गाना शुरू करता है और देखते ही देखते सभी मिनियंस उसमें शामिल हो जाते हैं। पब्लिक और जजेस को भी उनकी परफॉर्मेंस बहुत पसंद आती है, लेकिन तभी पुलिस वहां आकर उन्हें अरेस्ट कर लेती है। इधर ड्रू के बहुत बार बोलने पर Gru उसकी मदद करने को तैयार हो जाता है और कहता है कि वो दुनिया के सबसे बड़े डायमंड को चुराने वाले हैं। ये सुनकर ड्रू बहुत खुश होता है और वो दोनों खुशी से नाचने लगते हैं। शाम को डिनर पर वो एक दूसरे का रूप बनाकर जाते हैं, लेकिन लूसी और बच्चों को उनका ये बिहेवियर बहुत अजीब लगता है। एग्नेस Gru को बताती है कि कल सुबह वो जंगल में एक यूनिकॉर्न ढूंढने जाएगी और ये सुनकर Gru उसे समझाने जाता है। वो उसे बताना चाहता है कि यूनिकॉर्न रियल में नहीं होते, लेकिन उसकी मासूमियत और प्यार देखकर अपनी बात बदल लेता है। इधर ब्रैड अपना एक पुराना एपिसोड देखता है जिसमें वो अपने रोबोट से सिटी पर हमला करता है और बबल गम और लेजर की मदद से सिटी के एक हिस्से को स्पेस में उड़ा देता है। वो कहता है कि यही असली एंटरटेनमेंट है और अब वो इस एपिसोड को हकीकत बनाने वाला है। उधर Gru ड्रू को अपना प्लान बताता है कि कैसे उन्हें ब्रैड के ठिकाने पर हमला करना होगा और इस काम में बहुत खतरा है। ड्रू उसे अपने डैड के विलेन सूट दिखाता है और वो दोनों उसे पहनकर तैयार हो जाते हैं। आगे हम निको को देखते हैं जो मार्को से अपने प्यार का इजहार करने आया है। लूसी किसी तरह उसे समझाकर वापस भेजती है, लेकिन मार्को कहती है कि ये सब आपकी ही गलती है और इस तरह आप एक अच्छी मॉम नहीं बन सकती। तभी निको अपनी मॉम को लेकर आता है और वो मार्को को बहुत बुरा भला बोलती है। लूसी इस बार थोड़ा सख्ती से पेश आती है और कहती है कि अगर तुमने मेरी बेटी को तंग किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। निको और उसकी माँ डरकर वहां से चले जाते हैं और ये सब देखकर मार्गो लूसी को हक करने लगती है।
यहाँ लूसी की नजर ड्रू और Gru पर पड़ती है और वो देखती है कि वो लोग छुपकर कहीं जा रहे हैं। उधर एग्नेस एडिथ के साथ यूनिकॉर्न पकड़ने जाती है और ढेर सारी कैंडी से एक जगह रखकर वो दोनों छुप जाते हैं। काफी देर वेट करने के बाद उन्हें एक गोट दिखाई देती है जिसका सिर्फ एक सींग है और एग्नेस को लगता है कि शायद यही यूनिकॉर्न है। वो उसे पाकर बहुत खुश होती है और एडिथ चाहकर भी उसे सच्चाई नहीं बता पाती। Gru और ड्रू ब्रैड के ठिकाने तक पहुंच जाते हैं और यहाँ पता चलता है कि Gru उस डायमंड को वापस एवीएल में ले जाना चाहता है ताकि वैलरी उसे और लूसी को वापस जॉब पर रख ले। फिर वो ड्रू को गाड़ी में रुकने को ही बोलकर अकेला ही ऊपर चला जाता है, लेकिन देखता है कि ड्रू भी उसके साथ आ गया है। ब्रैड के स्कैनर से बचते हुए वो किसी तरह बिल्डिंग के अंदर आ जाते हैं और Gru उस डायमंड की लोकेशन देखता है। इधर मीनियंस जेल में सबको अपनी दादागिरी दिखाते हैं और जल्दी ही वहाँ लोग उनसे डरने लगते हैं। अचानक मेल को Gru का ध्यान आता है और वो उसके साथ बिताए उन अच्छे पलों को याद करता है। वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर वहाँ से भागने का प्लान करता है और मीनियन जेल से सामान चुरा कर एक प्लेन बनाने लगते हैं। जल्दी ही उनकी मशीन तैयार हो जाती है और सारे मीनियंस वहाँ से भाग निकलते हैं। Gru और ड्रू भी डायमंड तक पहुँच जाते हैं, लेकिन ब्रैट उसे अपने साथ ले जाता है। वो छुप कर उसके पीछे जाते हैं और देखते हैं कि उसने शो के जैसे वहाँ एक बड़ा रोबोट बनाया है। ड्रू की गलती से वो दोनों पकड़े जाते हैं, लेकिन Gru उसे बबल गम में चिपका कर डायमंड उसे छीन लेता है। फिर वो उसके मिनी रोबोट से बचते हुए बाहर आते हैं, लेकिन बिल्डिंग से फिसलकर नीचे स्पाइक्स पर गिरने लगते हैं। तभी लूसी हेलीकॉप्टर से वहां आकर उन्हें बचा लेती है और Gru उसे एवीएल में चलने को कहता है। ड्रू भी समझ जाता है कि Gru ने उसका यूज किया है और इससे उसे बहुत दुख होता है। इससे उन दोनों में बहस हो जाती है और Gru डायमंड लेकर वहां से चला जाता है। लूसी उसे डायमंड लेकर लड़कियों को प्लेन में चलने को कहती है और Gru बाकी सामान लेने चला जाता है। यहाँ पता चलता है कि लूसी के रूप में असल में ब्रैड था जो उस डायमंड को वापस हासिल करने आया है। Gru को अलमारी में कैद असली लूसी मिलती है और वो समझ जाता है कि ये ब्रैड का ही काम है। मदद मांगने वो ड्रू के पास जाता है और उन दोनों में एक बार फिर दोस्ती हो जाती है। रास्ते में उनका सामना मीनियन से होता है और वो लोग भी उन्हें फॉलो करने लगते हैं। इधर ब्रैड अपने रोबोट से हॉलीवुड पर हमला करता है, जिसमें तीनों लड़कियां भी कैद हैं। वो वहां हर जगह अपनी बबल गम्स फेंकता है और लड़कियों को निकालकर एक ऊंची सी बिल्डिंग पर रख देता है। Gru भी वहां पहुंच जाता है और ड्रू बताता है कि अपने एपिसोड की तरह ब्रैड इस सिटी को स्पेस में भेजने वाला है। उधर ब्रैड हॉलीवुड के साइन को नष्ट कर देता है और देखता है कि उसके बबल गम ने सिटी के एक बड़े हिस्से को अपने कब्जे में ले लिया है। फिर वो लेजर से उसके आसपास के एरिया को काटने लगता है ताकि उसे जमीन से अलग कर सके। लूसी को बिल्डिंग पर लड़कियां दिखाई देती हैं और वो उन्हें बचाने निकल जाती है। Gru मिसाइल से ब्रैड पर हमला करता है लेकिन उसके मिनी रोबोट्स Gru के शिप को क्रैश करा देते हैं। Gru सीधा रोड पर जा गिरता है और Dru उड़ता हुआ रोबोट के पास पहुंच जाता है। लूसी किसी तरह लड़कियों को बचाकर नीचे ले आती है और मीनियंस भी वहां आकर बैलून को बस्ट करने लग जाते हैं। ब्रैट लेजर से Gru को मारने की कोशिश करता है, लेकिन Dru रोबोट में घुसकर उसका सीपीयू नष्ट कर देता है और इससे रोबोट बेकार होकर नीचे गिर जाता है। Gru ब्रैट को डांस फाइट के लिए चैलेंज करता है और वो दोनों डांस करते हुए एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। इसी बीच मौके का फायदा उठाकर Gru उसका गिटार छीन लेता है और साउंड वेव से उसके भी सारे कपड़े उतार देता है। ब्रैट उड़ता हुआ एक बबल बैलून में फंस जाता है और वो उसे लेकर आसमान की ओर चला जाता है। Dru भी रोबोट से बचकर बाहर आ जाता है और वो सब एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। उधर मीनियंस फाइनली बैलून को बर्स्ट कर देते हैं और Gru एक बार फिर उन सब से मिलकर बहुत खुश होता है। लूसी भी फाइनली मोम वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ जाती है और Gru Dru और मीनियंस के साथ मस्ती करने लगता है। फिर वो उन्हें सोने को बोलकर वहां से चला जाता है, लेकिन Dru का प्लान तो कुछ और ही था। वो मीनियंस के साथ मिलकर Gru का शिप चुरा लेता है और Gru से कहता है कि मुझे अपने फैमिली ट्रेडिशन को आगे बढ़ाना है। लूसी उन्हें पकड़ने को कहती है, लेकिन Gru को लगता है कि भाई होने के नाते उसे Dru को एक हेड स्टार्ट देना चाहिए। फाइनल सीन में Dru मिनियंस को लेकर वहां से निकल जाता है और इसी के साथ हमारी मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.